गुड मॉर्निंग सुबह के सात बजकर सत्रह मिनट और इक्कीस फरवरी, दिन संडे, रविवार, जिसका मैं इंतज़ार कर रहा था वो घड़ी आ गई। सूरज देवता हमारे सामने। आ, मैं काफ़ी टाइम से इंतज़ार करता कि सुबह कब होगी। आ, सुबह में मैं तकरीबन उठ गया था साढ़े चार के आसपास। वीडियो एडिटिंग की मैंने और एडिटिंग करने के बाद में मैं सोचा कि यार व्लॉगिंग स्टार्ट की जाए, बट you know export होने में, फ़ाइल सेव होने में थोड़ा सा समय लगता है, तो अब जाके ओके हुआ है एंड सेव हो गया फ़ाइल। तो अब व्लॉगिंग स्टार्ट करते हैं और पूरी दिनचर्या, लाइफस्टाइल यहाँ की कवर करते हैं। इस वक्त का जो नज़ारा है वो कुछ इस तरह का है। तो यहाँ की सुबह की शुरुआत होती है इस तरह से चाय की चुस्की के साथ। भाप इसकी भी निकल रही है और भाप मेरी भी निकल रही है, दिखाऊं थोड़ी सी। आ, सुबह में तो और बहुत ज़्यादा थी, अभी आ, मतलब धूप आ गई, आप रोशनी दे सकते हो मेरे ऊपर, हाँ है ना, चेहरे पे रोशनी आई। तो अभी थोड़ी कम है पर सुबह में बहुत ज़्यादा थी, मतलब बहुत अच्छा लग रहा था देख के। और चाय खैर बहुत ज़्यादा गर्म है। फिनिश, अब चलते हैं नीचे। गरम गरम थी, बहुत टेस्टी थी, मज़ा आया। हमने देख सकते हैं थोड़ा सा धुआं उठा है। इस तरह का धुआं आपको गांव में हर एक जगह पर दिखाई देगा, मतलब किसी भी जगह पे आप जाएंगे तो सुबह सुबह में ज़रूर आपको दिखेगा। नाश्ता और खाना बनाने का टाइम होता है तो इस वक्त चारों तरफ से आपको धुआं दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर लोग जल्दी खाना बनाते हैं और जल्दी खा के सोते भी हैं, सुबह जल्दी उठते भी हैं। अभी जस्ट सुबह सुबह अवधेश से बात हुई और हम लोग कहीं निकलने वाले थोड़ी देर बाद। और ये है उनकी छत, और वहाँ है उनका दरवाज़ा और नीचे है उनका room. I am not able to carry my mic every time because of हर एक मोमेंट, हर एक जगह को मुझे कैप्चर करना है। जब भी कुछ भी इंटरेस्टिंग लगता है मैं उसको कैप्चर कर लेता हूँ। एंड uh, इस वक्त मैं पड़ोस में एक जन के यहाँ पर बैठा हूँ, एक दोस्त के यहाँ। थोड़ी सी धूप आ रही है मेरे चेहरे पर, अच्छा लग रहा है। And I am with my daughter Insu, ये गुड मॉर्निंग। काफ़ी मज़ा आ रहा है। uh, यहाँ पर कुछ भैंसें हैं, गाय है और आसपास के काफ़ी सारे बच्चे हैं। तो बच्चों को दिखाता हूँ एक बार, ये देख लो। ये सारे के सारे बच्चे ऐसे हैं देखने के लिए साथ में बैठे हैं, पर जैसे ही मोबाइल घुमाता हूँ उनकी तरफ तो सारे के सारे भाग जाते हैं। It's okay. Guys इस वक्त पाँच बजकर छब्बीस मिनट हो रहे हैं शाम के, और अब मैं आप लोगों को वो चीज़ दिखाना चाहूँगा जो मुझे देखना बहुत ज़्यादा पसंद है, हरियाली। और हरियाली जो इस वक्त मेरे सामने है वो है गेहूं के खेतों की, और जो मेरे पीछे आप लोग देख रहे हैं यह है सरसों के खेत। तो सबसे पहले यही दिख गया है तो इसको दिखा देते हैं, उसके बाद में आ, सामने की तरफ रुख करेंगे। आ, तो आ, मतलब ये खेत जो है सरसों का ये काफ़ी ज़्यादा लंबा है और यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से लेकर के आप देखते जाओ बहुत यहाँ तक है। और उसके बाद में फिर गेहूं का है, उसके बाद में और बहुत सारे हैं, और गेहूं का खेत यहाँ पर भी है। ये आपको दिखाता हूँ नज़दीक से। तो आप देख रहे हैं ये है गेहूं की बाल, और इसके अंदर गेहूं है। जब इसकी दमाई होती है तब जाके अब वो गेहूं निकलता है बाहर, जिसका बनता है आटा और हम खाते हैं रोटियां। तो इसके ऊपर एक कीड़ा भी है, अगर आप देख सको तो छोटा सा दिख रहा है ऊपर की तरफ। तो ये है इस तरह का, ये एक छोटी सी बाल है गेहूं की, और इस तरीके से आप देख लो ये पूरा का पूरा खेत है।
काफ़ी बड़ा है ये भी, आप देख सकते हो कितना लंबा है। सामने सूरज की रोशनी इसके लिए कुछ खास साफ दिख नहीं रहा है। वैसे बहुत सालों बाद मैं इन सब चीज़ों को बहुत नज़दीक से देख पा रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये है देखो सरसों का पेड़ यहाँ पर सामने, और इस तरीके से पूरा का पूरा खेत चारों तरफ मतलब ये फैला हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है देखकर। ये हरियाली बहुत ज़्यादा ही सुंदर है। मुझे अब लग रहा है कि Tripod और माइक लेकर के आना चाहिए था, मैं कुछ भी नहीं लाया, बस ऐसे ही घूमने के लिए आया हूँ कि बस एक राउंड मार लिया जाए और देखा जाए कैसा है। और लाइट भी इस वक्त काफ़ी अच्छी है, सामने से सूरज की रोशनी है। पाँच बजकर इकतीस मिनट हो रहा है इस समय, और नज़ारे भी बहुत सुंदर हैं मेरे हिसाब से, मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं। और पीले पीले फूल हैं, वहाँ पर भी है काफ़ी सारा, आपको दिख रहा होगा पूरा येलो येलो, एंड इस तरफ भी है काफ़ी सारा, बट यहाँ से सूरज की रोशनी है तो आपको उतना साफ दिखाई नहीं देगा। तो दोस्तों ये है सरसों का फूल, जो एकदम ऊपर आप देख रहे हो उसके अंदर ही सरसों लगती है, और ये पूरा इसका फूल है। इस तरीके से इसका पूरा पेड़ है और यहाँ पर पूरा खेत। और ये है वो पगडंडी, ये है रास्ता जहाँ से हम चलते हैं। इस पर हमारा बचपन गुजरा है, मतलब इस एरिए में नहीं, बस इस तरह के रोड्स पर जहाँ मैं रहा करता था बचपन में मेरे गांव में। ये सब देख कर के अच्छा लगा, लेकिन चलना होगा घर भी, क्योंकि मैंने अवधेश से बात की है, प्लान किया है कि हम जाएंगे इस वक्त मार्केट और कुछ नया टेस्ट करके कुछ नया एक्सप्लोर करके आएंगे आज। भी अंधेरा काफ़ी ज़्यादा हो गया है और मुझे लगता है कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करना चाहिए। So that is it in this video. इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों को फेसबुक और Instagram पर, अपने दिल की बात कमेंट करना। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर देना। Thank you so much for watching, bye bye, मिलते हैं अगली वीडियो में।